हेलो दोस्तों, मेरा नाम है RupeshMahato और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में वेलकम है। यहाँ हम class 12 chemistry में चैप्टर 1 जिसका नाम है द सॉलिड स्टेट, उसका हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे थे और उसका पार्ट 1 हमने कर लिया। तो वहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 20 तक आपको टोटल 20 क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव मैंने बताया था। और आज मैं क्लास ट्वेल्थ का ही चैप्टर 1 का ही द सॉलिड स्टेट का ही मैं क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर मैं आपको 33 तक बताने वाला हूँ, ठीक है, 34 तक। तो आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। सारे क्वेश्चन क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि आपका एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए हम लोग वीडियो का स्टार्ट करते हैं, आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए, ठीक है। आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर 21 में कि how many categories has का classified of crystalline solids on the basis of nature of intermolecular force operating in them. यानी, यानी आपको पूछ रहा है कि क्रिस्ट-, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स को, ठीक है, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स को कितने भागों में बांटा गया ऑन द नेचर ऑफ यानी इंटरमोलिकुलर फोर्स के बेसिस पर कितना भागों में बांटा गया है, ठीक है। ये आपको 4 भागों में बांटा गया है, ठीक है। कौन कौन से भागों में, ionic solid, metallic solid, covalent solid और मोलिकुलर सॉलिड, ठीक है, 4 भागों में बांटा गया है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन में आपसे पूछ सकता है कि what are the constituent particles of molecular solid, कि मोलिकुलर सॉलिड्स में कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होते हैं, तो क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है। मोलिकुलर सॉलिड है तो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा, मॉलिक्यूल होगा, ठीक है। फिर तीसरा क्वेश्चन है, मतलब 23 क्वेश्चन है कि हु इज द एग्जाम्पल, यानी what are the example of, uh, non polar molecules molecular solid. आपको नॉन पोलर मोलिकुलर सॉलिड का एग्जाम्पल आपको ऑप्शन में रहेगा, ठीक है। आपको क्या टिक करना है, नॉन पोलर मोलिक्यूल का एग्जाम्पल क्या है, आर्गन है, हीलियम है, हाइड्रोजन है, आयोडीन है, क्लोरीन है, ठीक है। ये सब ईटीसी, ये सब क्या है आपका नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, मोलिकुलर सॉलिड है, ठीक है। उसके बाद आपको पूछेगा कि नॉन पोलर मोलिकुलर सॉलिड में एटम और कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स या यानी कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स यानी एटम्स और मॉलिक्यूल्स किस प्रकार के फोर्स से अटैच्ड रहते हैं, यानी हेल्ड यानी बंधे रहते हैं, ठीक है, किस प्रकार के फोर्स से, तो वीक डिस्पर्सन फोर्स और लंदन फोर्स, क्लास 11 में आपने पढ़ा है, ठीक है, डिस्पर्सन यानी लंदन फोर्स क्या होता है, ठीक है। तो जो आपका नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स का जो आपका एटम्स या मॉलिक्यूल्स होता है, molecular solid, non polar molecular solids में एटम्स और मॉलिक्यूल्स किस बॉन्ड से या किस फोर्स से बंधे रहते हैं, वीक डिस्पर्सन फोर्स और लंदन फोर्स से, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछेगा कि 25 नंबर में कि write the example of polar molecule. वहाँ पर हम लोग नॉन पोलर मॉलिक्यूल का एग्जांपल देखे थे, H two, I two, C L two, ठीक है, वो सब आर्गन, ये सब देखे थे हम लोग नॉन पोलर में। पोलर मॉलिक्यूल का एग्जाम्पल क्या है, एच सी एल है, जिसमें पोल डेवलप होता है। सॉलिड एस ओ टू है, ठीक है, एस मतलब यहाँ पर सॉलिड है, ठीक है, एस को एस मतलब सॉलिड है, ठीक है, solid S O two, solid N H three, ठीक है, ये सब किसका एग्जाम्पल है, पोलर मोलिकुलर सॉलिड का, ठीक है।
उसके बाद आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछेगा कि in polar molecular solid the molecules are held, यानी पोलर मोलिकुलर सॉलिड जिस तरह हमने अभी क्या देखा, नॉन पोलर मोलिकुलर सॉलिड किस तरह के फोर्स से बंधे थे, वीक डिस्पर्सन फोर्स या लंदन फोर्स। तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि पोलर मोलिकुल किस प्रकार के फोर्स से बंधे रहते हैं, तो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन, ठीक है, ये काफ़ी मजबूत होता है, ठीक है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन फोर्स से पोलर मोलिकुल बंधे रहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 में आपसे पूछ रहा है कि हाइड्रोजन बॉन्ड का मोलिकुलर सॉलिड का आपको एग्जांपल बताना है, हाइड्रोजन बॉन्डेड मोलिकुलर सॉलिड का एग्जांपल। तो हाइड्रोजन बॉन्डेड मोलिकुलर सॉलिड का एग्जांपल क्या हो जाएगा, एच टू ओ, लेकिन आइस यानी लिक्विफाइड एच टू ओ, ठीक है। उसके बाद आपसे ट्वेंटी नंबर ट्वेंटी एट में पूछेगा कि in hydrogen bonded molecular solid the atoms are held, यानी बोल रहा है कि हाइड्रोजन बॉन्डेड में किस प्रकार के बॉन्ड से एटम्स या मोलिकुल्स बंधे रहते हैं, तो हाइड्रोजन बॉन्डेड है तो हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा ही बंधे रहेगा ना, तो इसका एग्जाम्पल, इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डेड, ठीक है, स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड। आपसे 29 नंबर में पूछा जा रहा है कि in ionic solid, ionic solid में the ions are held by, ionic solid में आयंस किस प्रकार के फोर्स से बंधे रहते हैं, स्ट्रॉन्ग कूलम्बिक फोर्स या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स, ठीक है, स्ट्रॉन्ग कूलम्बिक फोर्स या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स से आयोनिक सॉलिड में आयंस बंधे रहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछ रहा है कि आयोनिक सॉलिड में मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होते हैं, तो आयोनिक सॉलिड आयंस को यानी आयोनिक सॉलिड आयंस से मिलकर बने होते हैं, पॉजिटिव आयंस और नेगेटिव आयंस, तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं और इसके स्ट्रॉन्ग बॉन्ड को तोड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा हमको मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट देना पड़ता है, ठीक है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछ रहा है कि मेटालिक सॉलिड में जो आपका पॉजिटिव आयंस होते हैं वो किस तरह के फोर्स से बंधे रहते हैं, ठीक है, वो होते हैं आपका a sea of free electrons से, फ्री इलेक्ट्रॉन्स कलेक्शन रहते हैं, ठीक है, कलेक्शन यानी एक दूसरे से मिलकर बंधे रहते हैं, free of a sea of free electrons, ठीक है, फ्री इलेक्ट्रॉन से बंधे रहते हैं, ठीक है। मेटालिक सॉलिड, ठीक है, याद रखिएगा मेटालिक सॉलिड, इसका अलग ही, इसमें कोई फोर्स जैसा नहीं नाम है, इसमें डायरेक्ट आपका क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन से बंधे रहते हैं, मेटालिक सॉलिड, याद रखिएगा मेटालिक सॉलिड फ्री इलेक्ट्रॉन से बंधे रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है कि write the example of network solid. Network solid का ही दूसरा नाम क्या है, कोवलेंट सॉलिड, ठीक है, कोवलेंट सॉलिड। इसका एग्जांपल में ग्रेफाइट और डायमंड आप याद रखिएगा, ठीक है, और क्वार्ट्ज तो आप आसानी से याद रख सकते हैं। उसके बाद हो सके तो आप सिलिकॉन कार्बाइड को याद रखिए, बस यही तीन को चार को याद रखिए, ठीक है, काफ़ी है, ठीक है। उसके बाद सिलिकॉन डाइऑक्साइड भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है, ए एल एन भी याद रख सकते हैं। ये था कोवलेंट सॉलिड का आपका एग्जाम्पल, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट में आपसे पूछ रहा है कि अब देखिए ये आपका इंटेक्स क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। इंटेक्स में आपका बुक है ना, केमिस्ट्री का बुक पार्ट वन, उसमें देखिएगा कि इंटेक्स में आपका क्वेश्चन पूछा गया है कि Solid A is very hard. Question को गौर से पहले समझिए कि एक सॉलिड आपको दे दिया है जो काफ़ी ज़्यादा हार्ड है, ठीक है, उसका कंडीशन बता रहा है कि वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड है और वो क्या है ना, इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर है, मतलब उसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं होता है। As well as in molten state, यानी उसमें सॉलिड स्टेट में भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं होता है और ना ही उसको मोल्टन स्टेट में वो इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो कराता है। तो इस तरह का जो आपका, और वो क्या काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर उसका पाया जाता है, ठीक है। तो बोल रहा है कि उस सॉलिड का नाम क्या है, ठीक है, वो सॉलिड वो किस तरह का सॉलिड है, वो व्हाट टाइप ऑफ सॉलिड है, वो किस तरह का सॉलिड है। तो ये जो है ना वो नेटवर्क सॉलिड है। कौन सा सॉलिड है? कोवलेंट सॉलिड है, नेटवर्क सॉलिड है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कोवलेंट या नेटवर्क सॉलिड, ठीक है। इसमें देखिए कि ये ऐसा एकमात्र सॉलिड होता है, सॉलिड का प्रकार होता है जो ना ही सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है, ना ही मोल्टन स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। तो किस प्रकार का ये सॉलिड है? कोवलेंट या नेटवर्क सॉलिड, ठीक है। आप इसको याद रख सकते हैं इस तरह। और आखिरी क्वेश्चन है इस पार्ट टू का, पार्ट वन का मैंने वीडियो बना दिया, यहाँ पर मैं आई बटन में उसका लिंक डाल दूंगा, ठीक है, आप वहाँ से देख लीजिएगा। ये पार्ट टू है। और इसका आज लास्ट क्वेश्चन ये है कि what type of solids are electrical, ये भी इंटेक्स क्वेश्चन का है, ठीक है, आप इसको याद रख, याद कर लीजिएगा कि what type of solids are electrical conductors, malleable and ductile. बोल रहा है कि किस तरह का आपका जो सॉलिड है, किस प्रकार का सॉलिड है, वो आपका मेलिएबल और डक्टाइल यानी आघातवर्धी और तन्य तो तन्यता का गुण उसमें पाया जाता है, तो मेटालिक सॉलिड में उसमें पाया जाता है, ठीक है, मेटालिक सॉलिड में। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो भी आपको सबसे पहले मिले। तो अभी के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम।